हेलो फ्रेंड्स डिके स्पाइसी कीचेन में आप साब का स्वागत है आज हम बनाने जा रहे हैं बेंगोल का एक फेमास रेसिपी पात्ता गोबी के साथ मचली मुंडी रेसिपी तो चलिए बनाना सुरू करते हैं सबसे पहले पत्ता गोबी को काड लेंगे मैंने यह पे ले लिया है मचली का मुंडी आप मुंडी को अच्छे से अवास कर लेंगे आप मेरिनेट करेंगे डालेंगे एक चमच नमक एक चमच हल्दी पाउडर एक चमच कस्मिर मिर्च पाउडर आप हातों से अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि मसाला अंदर तक जा पाए मैंने यह पर ले लिया है मचली का फैट आप ग्याज में कड़ा चड़ा देंगे डाल देंगे पत्ता गोभी डालेंगे अधा चमच नमक डालेंगे एक काप पानी आप प्लेम को रखेंगे हाई और ढखके दो से तीन मिनिट तक पकाएंगे दो से तीन मिनिट हो गया है धककन खोलके इसका पानी छान लेंगे अब कड़ाई को साप करके गेज में चड़ा देंगे और कड़ाई में डाल देंगे सरसो ओयल अब ओयल जब अच्छा सो गरम हो जाए डाल देंगे मेरिनेट क्यों हो मचली मुंडी झाल जब डाल देंगे माझ झाल आँड़ा हैाएंगे माझ झाल अच्छा झाल आड़ाएंगे झाल शाबावे घर को अब डाल वाल झाल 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 अब लो फ्रेम में ढखके कुछ दर फ्राई करेंगे फ्राई हो गया है दोना साइड मिकाल लेंगे बाकी फीज मुन्डी को भी फ्राई कर लेंगे ढखके लो फ्रेम में फ्राई करेंगे फ्राई हो गया है निकाल लेंगे डाल देंगे फीज फ्राई करने के लिए ढखके फ्राई करेंगे फ्राई हो गया है निकाल लेंगे अब उसी तेल में डालेंगे आलू को फ्राई करने के लिए डालेंगे अधा चम्मच नमक अच्चे से मिक्स कर लेंगे डालेंगे अधा चम्मच नमक अब मीडियम फ्लेम में फ्राई करेंगे अलू को अलू फ्राई हो गया है निकाल लेंगे अब उसी तेल में डालेंगे तीन छोटी लाईची एक दार्चिनी का टुगड़ा और तीन लॉंग डालेंगे दो मीडियम साइच का कटे हुया प्याच अब प्याच को गोल्डेन कलर होने तक फ्राई करेंगे आप डाल देंगे एक बड़ा साइच का चौपके होगा टमाटर डालेंगे एक चमच हल्दी पाउडर अब डालेंगे एक चमच जिरा पाउडर एक चमच लाल मिर्च पाउडर एक चमच काजमेरी मिर्च पाउडर अच्चे से मिक्स कर लेंगे अब डालेंगे तीन तेज पाउड़ा अब डालेंगे देड़ चमच लेस्ण का पेस्ट डालेंगे एक चमच सरसो का पेस्ट अच्चे से मिक्स कर लेंगे अब डालेंगे माटर डालेंगे थोड़सा पानी अब डाल देंगे फ्राई क्यों हाँ अलू डाल देंगे थोड़सा पानी अब ढखके लो फ्लेम में कुछ दर पगने देंगे तक कि आलू अच्छा से बोयल हो जाए धक्कन खोलके मसल को बिजबिज में चलाते रहेंगे अब डाल देंगे पत्ता गोबी अच्छा से मिक्स कर लेंगे अब डालेंगे फ्राइक के वहाँ फिस मुन्डी और फिस फैट डालेंगे दो हरा मिर्च मिर्चा आप आपने हिसाब से ज़्यादा या कम डाल सकते हैं अब वोपर से डाल देंगे चौप के वहाँ धनिया पत्ता आप अपत्ता गोबी के साथ फिस मुन्डी रेसिपी बिलकुल तयार है साथ करनी के लिए विडियो पसंद आये तो लाइक, सेर और साब्सक्राइब करना ना भूले ठैंक्स फर वाचिंग झाल दो एका उनिया जनिया